आज के इस video में हम आपको बताएंगे, आप अगर files go के सिक्योर फोल्डर के पिन को भूल गए हो, चेंज करना चाहते हो तो कैसे कर सकते हो। जैसे कि आपको पता ही होगा, files go नाम का एक एप्लीकेशन हमारे फ़ोन में मिल जाता है। यहाँ पे हमें एक ऑप्शन देखने को मिलता है यहाँ पे safe folder. तो जस्ट इस safe folder में हम अगर टच करते हैं तो फिर यहाँ पे हमें एक पिन दिया, पिन देने के लिए बोलता है और मैं हम अगर वो पिन दे देते हैं फिर उसको कंफर्म करते हैं तो फिर हमारा वो पिन जो है वो सेट हो जाता है और एक safe folder हमारा यहाँ पे बन जाता है। अभी अगर कोई भी फाइल को मैं मूव करके इस safe folder के अंदर रख दूंगा तो उसे कोई भी एक्सेस नहीं कर पाएगा जब तक उसे पिन पता ना हो। तो अगर आपने कोई पिन डाला है और आप भूल गए हो कि इसका पिन क्या है तो इसे आप कैसे ओपन कर सकते हो, या फिर अगर आप पिन चेंज करना चाहते हो तो कैसे कर सकते हो, इस video में बताऊंगा। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। लेकिन video स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। video पसंद आए तो video को लाइक एंड शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आपको यहाँ पे files go के अंदर ही ऊपर यहाँ पे थ्री लाइन देखने को मिल जाएगा। जस्ट आपको इस थ्री लाइन पे टैप करना है। जैसे ही आप इसमें थ्री लाइन्स पे टैप करोगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा सेटिंग नाम का। तो जस्ट आपको इस सेटिंग नाम के ऑप्शन पे टैप कर देना है। जैसे ही आप सेटिंग नाम के ऑप्शन पे टैप कर दोगे कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल करके आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा safe folder नाम का। तो जस्ट आपको इस safe folder नाम के ऑप्शन पे टैप कर देना है। जैसे ही आप इस safe folder नाम के ऑप्शन पे टैप कर दोगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा चेंज पिन नाम का। तो जस्ट आपको चेंज पिन नाम के ऑप्शन पे टैप कर देना है। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा, आप अपने पिन को चेंज कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि आप, आपको आपका पुराना पिन पता हो। अगर आपका पुराना पिन पता नहीं होगा तो आप पिन चेंज नहीं कर पाएंगे। अगर आप भूल गए हो तो आप उस फोल्डर को ओपन तो कर पाएंगे, लेकिन आपके उस फोल्डर में जो कुछ भी रहेगा डेटा, कुछ डॉक्यूमेंट्स, फ़ोटोज़, कुछ भी हो सकता है, वो आपका वो डिलीट हो जाएगा। तो अगर आप चाहते हो कि आप उस फोल्डर को खोल लो, आपको उसके अंदर जो डेटा है वो आपको नहीं चाहिए, तो फिर आप ऐसा कर सकते हो। तो अगर आप फोल्डर खोलना चाहते हो पिन भूलने के बाद और आपको डेटा का परवाह नहीं है, तो जस्ट आपको होम स्क्रीन पे टैप करना है। जैसे आप होम स्क्रीन पे टैप करोगे तो होम में आने के बाद आपको ऐप गैलरी को ओपन कर लेना है। ऐप गैलरी को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको files को जस्ट टच करके रखना है। जैसे ही आप files को टच करके रखोगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा ऐप इन्फो का। तो जस्ट आपको इस ऐप इन्फो पे टच कर देना है। कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आपको स्टोरेज नाम का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जस्ट आपको इस स्टोरेज नाम के ऑप्शन पे टैप करना है। अभी यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, clear cache on clear, clear storage. तो जस्ट आपको इस क्लियर कैच पे टैप करना है, उसके बाद क्लियर स्टोरेज पे भी टैप कर देना है और ओके कर देना है। जैसे आप क्लियर स्टोरेज पे टैप करके ओके कर दोगे तो आपका जो ये फाइल वाला सिस्टम है ना, ये एकदम रिबूट हो गया है, एकदम नए जैसा हो गया है। तो अभी आप अगर files में टैप करोगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा और जस्ट आपको यहाँ पे कंटिन्यू करने के लिए बोल दिया जाएगा। तो अगर आप कंटिन्यू करते हो तो थोड़ा सा नीचे आप जाओगे तो आपको फिर से safe folder देखने को मिल जाएगा। लेकिन अभी अगर आप safe folder में टैप करोगे ना तो आपको सेट ए पिन दिखाएगा। तो अभी मैं फिर से सेट ए पिन के टैप कर देता हूँ और एक नया पिन सेट कर लेता हूँ। तो जैसे कि मैंने एक नया पिन अभी सेट कर लिया है। अभी मेरे files सेव फाइल के अंदर कुछ भी नहीं है, पहले एक फ़ोटो मैंने रखा था जो कि डिलीट हो गया है। तो अगर आप पिन भूल गए हो तो ऐसे आप अपने फाइल को दोबारा ओपन कर सकते हो।